नमस्कर दूस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स की यूट्यूब एजी कुस्ने चनल में आज के लूट लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे कि दोनों पैर के तलवों में जो जुन जुन आठ होती है जलन होती है यह प्रॉब्लेम को हम कैसे स्वाल कर सकते है फिर यह जो जलन होती है पैर के तलवों में वो क्यों होते है कौन से रीजन से होती है फिर कौन सी दवा या उसके लिए प्रिस्क्राइब की जाती है तो detail में study करते हैं आज के lecture के अंदर और जानते हैं कि किस तरह से ये problem को हम solve कर सके तो यसे ही समझें कि आपको detail में सीखना है बहुत सरी दवा यू के बारे में, बीमार यू के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं जहाँ पे आप किसी भी बीमारे के बारे में basic सीख पाऊगे उसके symptoms क्या है, causes, diagnosis, treatment और कौन से medicine सोगेरा use होती हैं तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तब आते हैं topic प्योर समझते हैं कि जो दोनों पेर के तलवों में जो जुन जुनाहाट होती है जलन वगेरा होती है तो ये क्यों होती है और कैसे ये problem को हम solve कर सकते हैं तो सबसे पहले उसके हम basic के बारे में समझे तो medical terms के अंदर उसको burning feet कहा जाता है जिसके अंदर क्या होता है कि आपके जो feet होते हैं पैर के जो तलवी होते हैं वहाँ पे आपको burning sensation फील होते हैं as well as tingling जैसा वहाँ पे आपको फील होता है जैसे कि आप आप diagram में देख रहे हैं कि जो specially feet का reason होता है नीचे का तो ये reason में specially आपको जो जलन होती है burning sensation जैसा फील होता है और जुन-जुना होती है कि जिसको हम sort में tingling होता है ऐसा कहते हैं तो उसके symptom हम देखे तो सबसे पहले क्या होता है कि जो पैर के तलवे है वहाँ पे आपको जलन होती है तो ये एक main symptom है ये problem का कि जिसको हम कहते है कि burning sensation जैसा होना feet के अंदर second symptoms हम देखे तो tingling जैसा फील होता है कि जो तलवे है वहाँ पे आपको जुन-जुना होती है तीसरा symptom हम यहाँ पे देखे तो needle prick जैसा आपको फील होता है कि जैसे कि सुई चुबने जैसा ऐसा होता है और कई बार हलका सा दर्द भी रहता है वहाँ पे कि जैसे कि कुछ बार वहाँ पे loss of feeling जैसा फील होना numbness जैसा फील होता है burning sensation और tingling तो यह main symptoms देखने को मिलते हैं फिर अब जानते हैं उसकी reasons वगरा क्या है तो सबसे पहला reason यह है कि जो हमारे legs होते है या फिर जो हमारे feet होते है वहाँ के जो area की जो neurons होती है वो weak होने लगी है या फिर वो neurons जो हो डैमेज होने लगी जिसको हम nerve damage के थे हैं तो neurons के damage के करण यह problem जो हो सकती है second reason हम यहाँ पे देखे तो peripheral neuropathy का जो problem होता है जिसके अंदर जो हमारे neurons होती है उन area में जो blood flow होता है वो reduce होता है और उसके करण आपकी जो neurons होती है वो damage होने लगती है जिसको simple हम कहें तो neurons का damage होना और neurons के damage होने से भी यह problem हो हो सकती है कि जिसको हम peripheral neuropathy कहते है medical terms के अंदर तिसरा reason है diabetic नीरो पे थी तो यह आप डायग्राम में समझोगे तो easily समझ में आ जाएगा कि यह फर्स्ट वाली जो यह neuron है वो proper healthy neuron है normal neuron है पर नीचे वाली आप neuron देखो तो वहाँ पे जो उसका exon का जो बाग होता है तो वहाँ पे जो myelin है वो दीरी-दीरे damage होने लगता है और इस तरह से neurons जो वो damage होने लगती है कि जो diabetes के patient के अंदर यह दीरे-दीरे आगे जाके होने लगता है कि जिनका diabetes अच्छे से control में नहीं रहता sugar level काफी ज़्यादा high रहती है तो उनको आगे जाके यह diabetic neuropathy के problem होते है और यह neuropathy में एक symptom होते है कि आपके पैर के जो तलवे होते है वाव पे जलन होती है जुन जुना हाट वगेरा होती है फिर चौधा reason है कि कोई person काफी ज़्यादा सराप पीता है काफी heavy alcohol drinking करता है तो उसको भी आगे जाके यह problem जो हो सकता है burning feet का पांचवा reason हम देखे तो vitamins की deficiency और उसमें भी especially हम देखे तो जो vitamin B12 है B5 है, B6 and B9 जैसे जो vitamin से उसके आपके सेरीड के अंदर कमी है तो भी यह problem हो सकती है फिर छठा reason हम देखे तो nutritional deficiency जिसको हम कहते है कि पूसक तत्व के कमी है तो यह specially होती है diet में से कि आप proper healthy diet नहीं लेते तो जो nutrients आपको नहीं मिलते है और nutrients ना मिलने के करण यह problem हो सकते है तो ऐसे cases में आपको अच्छा healthy diet लेना चाहिए कि जिससे यह problem जो हो next जो reason है hypothyroidism अनलब कि जो under active thyroid gland हम कहते है कि जो आपके thyroid gland जो प्रॉपर मात्रा में thyroid hormone release नहीं कर रही तो भी यह problem जो हो सकता है फिर जो TTS का जो problem हम कहते हैं कि जिसको medical term में tarsal tunnel syndrome कहा जाता है और उसमें swissily क्या होता है कि जो neuron होती है और tarsal tunnel के अंदर जो posterior और tibial nerve होती है वो अच्छे से काम नहीं करी है वो दिरी-दिरे damage होने लगी है तो भी आपको यह symptom जो है डेवलप होता है कि जिसके अंदर आपके तलवों में जलन होती है दर्द सा मैसस होता है जुन जुना हाट वगेरा होने लगती है next है chronic kidney disease की जो patient होते जिनके kidneys दिरे-दिरे खराब होने लगी है और GFR की जो value है वो उनके reports में काफी कम आ रही है तो उन लोगों को भी यह problem हो सकती है और एक और reason हम देखे दो HIV AIDS की जो patient होते है उनके अंदर भी यह symptom देखने के लिए विकाज जो दवा यह होती है उनके side effect के करण भी पैर के तलवों में जलन होती है तो अब बात आती है कि diagnosis कैसे किया जाए कि यह problem का जो नीदान है वो किस तरह से हो सकता है तो सबसे पहले जो जरूरी है patient के medical history चेक करना कि past में उनसे कौन सी दवा यह यह यूज की थी वो एरिया में प्रॉपर एक physical examination होता है तो उससे जो यह वो reason पता लगा सकते आप तीसरा जो patient के sign and symptoms है कि जब आप उसके साथ counseling कर दे है बातचीत कर दे है तुस्वक्त यह पता चलता है कि कौन से reason से problem हो रही है फिर blood and sugar blood के अंदर जो sugar होती है उसका test कराना जरूरी है कि जिसको हम blood sugar test करते है या फिर urine के अंदर भी कितनी sugar आ रही है वो भी test कराना जरूरी है विकास जिससे हमने देखा कि diabetes के जो patient के अंदर भी एक symptom develop होता है और कई बार कुछ लोगों को पता भी नहीं होता तो treatment के हम अलग-अलग options देखते है तो सबसे पहले क्या करना है तो ठंडे पानी के अंदर जो वो pair को रखना है कि जैसे आप यहाँ पर देख रहे है कि एक tub के अंदर आपको अच्छे से पानी बरना है और फिर आपके pair जो दिन में ipsum salt कि जिसको हम कहते है magnesium sulfide जो कहा जाता है कि उसको आप उसके अंदर mix कर सकते है और फिर same आपके pair जो उसके अंदर रखने है कि जिससे भी यह problem के अंदर काफी ज़्यदा जो रहात मिल दे और यह दिन में एक बार या फिर week में एक बार आप कर सकते है तीसरा option यहाँ पे बनता है कि उसी तरह से जो apple cider विने गराता है उसका जो solution होता है कि यह समझे कि आप एक ml जितना या फिर 10 ml जितना लेते है और उसको थोड़े से पानी के अंदर या फिर tub के अंदर या फिर कोई ball के अंदर आप mix कर दे है और फिर उसके अंदर आपके पैर बिगोते है तो भी यह problem दिरे दिरे ठीक होने लगते है और यह विक में एक ही बार करना चाहिए ज्यादा बार आपको यह process नहीं करनी है next option हम यहाँ पे देखे कि turmeric की paste है वो आपको लगानी है कि जो तलवो के असपास यह और उपर का जो बाग है वहाँ के हल्दी जो है turmeric है उसके paste वहाँ पे लगानी है कि जिससे भी यह problem जो वो soul होने लगता है पाचवा option यहाँ पे हम देखे तो food की अच्छे से care करने के लिए आपको क्या करना कि एक cream आती है food care cream करके आता है हिमाले के कि जिसके अंदर main ingredients पे सली turmeric और उसके अलग-अलग extracts होते हैं तो यह भी आप वहाँ पे तलवो में लगा सकते हैं अब बात करते हैं medicines की कि कौन सी दवा या जो वो prescribe की जाती तो सबसे पहले यहाँ पे जो अलग-अलग option से वो आपको देख लेने के ऐसाने कि यहाँ पे मैंने 10 option बता है तो 10-10 tablet patient लेता है उसमें से कोई एक ही लेनी होती है पर अच्छे से अलग-अलग options को देख लेए तो सबसे पहला जो option रहता है वो है maconar fort के tablet का कि जो यहाँ पे prescribe की जा सकती है कि जिसका dose रहता है कि एक capsule लेनी होती है per day और जब तक यह problem solved ना हो तब तक यह patient जो ले सकता है कि मानलो 30 दिन तक 60 days तक या फिर उससे भी ज़्यादा समय तक यह capsule जो पेशन खा सकता है दूसरा option यहाँ पे बनता है optineuron fort के tablet न के जिसके अंदर vitamin B complex और B 12 रहते हैं कि जैसे हमने यहाँ पे दिखा कि एक specially reason बनता है कि जो neurons कमज़र होने का vitamins के deficiency के करण तो वो problem solve करेगी यह tablets तो उसका भी dose सेम रहेगा कि एक tablet जो दिन में एक ही बार लेनी होती है तीसरा option यहाँ पे है neurobian fort के tablet का कि वो भी same dose मिली जाती है फिर चौथा option हम देखे तो neurobian plus की भी tablet आती है कि अगर आगे वाली medications आपने try कर ले फिर भी यह problem solve नहीं हो रहा तो एक option बनता है neurobian plus के tablet का कि जिसका dose रहता है एक tablet दिन में एक ही बार लेनी होती है पांच वो उप्सन है neurons की healthiness के लिए जो ज़रूरी content वगेरा है वो यहाँ पे जो दिये हुए है फिर चठा option है neurokind gold के जो capsule साथ है कि यहाँ पे देख रहे हैं कि उसके दर multivitamin और multiminerals रहते हैं कि जो specially neurons की healthiness के लिए ज़रूरी कि जो यहाँ पे हमने symptoms देखे वो हो रहा है तो उसके लिए यह capsule भी काफी useful साभीत होता है फिर अगर tablet से ठीक नहीं हो रहा patient को तो IV therapy या फिर intramuscular injection के लिए neuroband fort का injection आता है पर यहाँ पर ध्यान यह रखना है कि जब भी यह injection को IV में लगा ज़ता है तो proper जो उसको dilute करके ही लगा ज़ता है जब भी IV में लगता है और एक week में सिर्फ एक ही injection जो लगाना चाहिए multiple injection लगाने से side effect या फिर और ज़्यादा complications हो सकते because excessive vitamin से भी side effects होती है तो यह आपको खास दियान रखना है फिर इसे का एक अलग option बनता है वो है neurokind gold के injection injection कि जिसके अंदर pyredoxine hydrochloride है nicotinamide है और macobalamin उसके अंदर result है तो यह भी same तरह के से लगता है विक में एक ही बार यह injection लगाना चाहिए फिर आगे option बनता है कि अगर neurons के कारण pain भी हो रहा है आपको काफी ज़दा कि तलवों में जलन भी हो रही है और जंजनार के साथ उसाथ वहाँ पे दर्द भी रहता है कि जैसे हमने बात की कि सुई चुबने जैसा एसास होता है काफी ज़दा दर्द भी रहता है वहाँ पे तो उस वक्त यह Resner Plus के tablet जिवो प्रेजिशन को प्रेस्क्राइब किये जा सकता है जैसे कि उसके अंदर रहता है प्रेगा बालेन रहता है नौट रिप्टी लाइन रहता है और मिथाल को बालेमाइन रहता है कि जो विटामिन B12 है तो इसका जो डूस रहता है खासकर एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो यूज की जा सकती है next option है कि अगर वो combination यूज नहीं करना तो plain option में भी रहता है प्रेगा बलेन 75 mg में कि ये प्रेगा लिन करके आप याप tablet देख सकते है 75 mg के तो एक tablet दिन में एक बार या फिर दो बार हर 6 या 8 गंटे के time interval पे लिजा सकती है next option है गाबा पेंटेन का कि जो 100 mg के tablets अविलेबल होते है तो वो भी same dose में लिजाती है कि एक tablet दिन में एक या फिर दो बार और दो tablets के बीच में at least 6 या 8 गंटे का time interval रखना जरूरी बनता है फिर अगर काफी ज़्यादा pain हो रहा है patient को तो उसको control करने के लिए वो topically externally ointment भी लगा सकता है जैसे कि airy gaba ointment है या फिर उसके option में दूसरा रहता है pry locks करके रहता है कि जैसके अंदर lignocan और pry locken खास कर रहता है और ये दिन में 2 या 3 बार patient जो वो लगा सकता है तो अब बात कर दें कि कैसे prescribe की जा सकती है तो सबसे पहले कोई ऐसे tablet की जैसे के अंदर b12 वगेरा है b5 है b6 वगेरा vitamin है तो उसके लिए macon or fort का एक option रहता है तो ये prescribe की जा सकती है अगर ये से भी ठीक नहीं हो तो जो दूसरा option हमने देखे दे काफी सारे एक जैसे की neuroband fort है, maxzla है, neurokind gold है तो उसमें से कोई भी एक prescribe की जा सकती है second, new साथ में समझे की IV therapy भी देनी है या फिर intramuscular injection तो week में एक बार injection लगाया जा सकता है, neurokind gold injection फिर तीसरा option बनता है कि अगर pain भी हो रहा है तो उस वक्त आप prescribe कर सकते है, listener plus tablet अगर pain वगेरा नहीं है तो उस वक्त ये तीसरा option यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती है, और Eric appointment भी similar दरीके से अगर pain हो रहा है, दर्द काफी हो रहा है तो ही ये देना चाहिए वरना उपर के दो option से भी problem जो ठीक हो जाती है तो वीडियो को ज़रूर से आप share करें अलग लग whatsapp groups के अंदर और जो भी आपके demand है next videos की, वो आप comment box के अंदर comment कर सकते हैं तो ऐसा ही समझे कि detail में सिखना है बहुत सारी दववा यो के बारे में बीमार यो के बारे में तो medicine course को join कर सकते हैं, तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best